हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel all in one solution in Hindi में। दोस्तों, मैं हूं Neeraj Arya. दोस्तों, आज मैं बताऊंगा आपको एक महाभारत के एक अजीब रहस्य के विषय में जो आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों, महाभारत में कई घटना को संबंध जो है कई ज्ञान विज्ञान से रहस्य छिपे हुए हैं, जिसके विषय में आज बताऊंगा मैं आपको। दोस्तों, आपसे अनुरोध करता हूं, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो मिलेंगी सबसे पहले सबसे जल्दी। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, महाभारत का हर पात्र जीवंत है, चाहे वह कौरव हो या पांडव, कर्ण, कृष्ण या कोई भी हो, शल्य, शिखंडी और कृपाचार्य कोई भी है। इनमें दोस्तों भारत महाभारत सिर्फ योद्धाओं की गाथा तक सीमित नहीं है। महाभारत से जुड़े शाप, वचन और आशीर्वाद भी रहस्य छिपे हुए हैं, क्योंकि महाभारत का हर व्यक्ति रहस्यमय था। दोस्तों, महाभारत एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें भारतीय ही नहीं विश्व इतिहास का रहस्य भी छुपा हुआ है। महाभारत संबंधी अब तक की जितनी भी खुदाई हुई है या उस काल के तथ्य मिले हैं, वे सब मानव इतिहास के रहस्यों पर पर्दा उठाते हैं। दोस्तों, भारतीय ही नहीं, इसमें मनुष्यों के इतिहास का अभी भी वह कालखंड छुपा है जिसके जानने से ज्ञान, विज्ञान, खगोल, धर्म आदि के मामलों में मनुष्यों की जानकारी बढ़ती है और मजबूत होती है। दोस्तों, आश्चर्य की बात यह है कि आ, कि किसी भी देश इतिहास को धर्म के चश्मे से नहीं देखा जा सकता। आओ हम जानते हैं कि दोस्तों महाभारत काल में दस व्यक्ति हुए हैं जो अद्भुत थे, जिनकी क्षमता जो है बहुत अधिक थी। वे आम आदमी की तरह मनुष्य नहीं थे, वे कुछ और की तरह जो है क्षमता संपन्न थे। <clears throat> दोस्तों, आज हम बात करेंगे महाभारत के पात्र जो थे, महाभारत में जो थे सहदेव के विषय में। जो दोस्तों पांचों पांडव थे, उसमें जो है सहदेव का जो स्थान जो है प्रमुख है। सहदेव जो है बहुत रहस्यमय ही रहस्यमय पर्सन थे, जिसके विषय में आपको बताऊंगा आज मैं। दोस्तों, पांच पांडवों में से जो है दो नकुल और दो सहदेव, दोनों ही माद्री अश्वनी कुमार पुत्र थे। दोस्तों, सहदेव भविष्य में होने वाली हर घटना को पहले से ही जान लेते थे। वे जानते थे कि महाभारत में होने वाली महाभारत होने वाली है और कौन किसको मारेगा और कौन विजयी होगा। लेकिन भगवान कृष्ण ने उन्हें साफ दिया था, अगर वह इस बारे में लोगों को बताएंगे तो उसकी मृत्यु हो जाएगी। दोस्तों, यह सहदेव को शक्ति कैसे मिली, इसके इतिहास के बारे में जानेंगे दोस्तों हम, बने रहिए आप। सहदेव के धर्मपिता पांडु बहुत ही ज्ञानी थे। उनकी अंतिम इच्छा थी कि उनके पांचों बेटे उनके मृत शरीर को खाएं, ताकि उन्होंने जो ज्ञान अर्जित किया है वह उनके पुत्रों में चला जाए। सिर्फ सहदेव ने ही हिम्मत दिखाकर पिता की इच्छा का पालन किया। उन्होंने पिता के मस्तिष्क के तीन हिस्से खाए। पहले टुकड़े को खाते ही सहदेव को इतिहास का ज्ञान हुआ और दोस्तों दूसरा टुकड़ा खाने से वर्तमान का और तीसरा टुकड़ा खाते ही वे भविष्य का देखने लगे। इस तरह दोस्तों वे त्रिकालज्ञ बन गए। तो सहदेव जो है सब कुछ जानते थे पहले से ही, मगर नहीं पता था क्योंकि कृष्ण का साप था कि उनकी मृत्यु हो जाएगी। तो दोस्तों तो सहदेव इतने ज्ञानी थे, सब कुछ जानते हुए उन्होंने कुछ नहीं बताया, मगर सब जानते थे वो। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी? यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक कर दें, शेयर करें, कमेंट करें। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं, जिससे हमारी वीडियो मिलेंगी सबसे पहले सबसे जल्दी। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।